अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज मैं आप लोगों के लिए karele ki sabji की recipe लेकर के आई हूँ। बहुत ही ज़बरदस्त बनती है और बिल्कुल भी आपकी सब्जी कड़वी नहीं होगी अगर आप इसे इस मेथड से बनाएंगे जैसे कि मैंने बनाया है। तो चलिए देख लेते हैं कि ये karele ki sabji kaise बनेगी और इसमें क्या-क्या मसाले जाएंगे। इसके बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट्स भी होते हैं और शुगर पेशेंट्स के लिए भी ये बहुत ही अच्छी सब्जी होती है। तो चलिए हम इस सब्जी को बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैंने आधा किलो karela लिया है। इस तरीके से इसे बारीक बारीक सा मैंने काट लिया है और इसे धो करके ले लिया है और इसमें हम डालेंगे नमक और हल्दी। तो यहाँ पर मैं इसमें थोड़ा सा नमक ऐड कर दूंगी। तो यहाँ पर मैं तकरीबन डेढ़ टीस्पून के लगभग मैंने इसमें नमक डाल दिया है और थोड़ा सा हम इसमें हल्दी डालेंगे और हल्दी नमक डालने से ये पानी छोड़ेगा और इसकी जितनी कड़वाहट है वो सारी निकल जाएगी। तो जब भी karela आप बनाएं तो इसी मेथड से बनाएं, हल्दी और नमक लगा करके। तो देखिए मैंने इसमें हल्दी नमक लगा दिया है और इसे अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद इसे तकरीबन 15 मिनट के लिए हम इसी तरीके से छोड़ देंगे ताकि karela अच्छी तरीके से पानी छोड़ दे और सारा कड़वापन इसका निकल जाए। तो बहुत अच्छी तरह से मैं इसे मिक्स कर लूंगी हाथों से।
तो इसे बहुत अच्छी तरह से मैंने मिक्स कर दिया है और अब हम इस पर ढक्कन लगा करके इसे तकरीबन 15 मिनट के लिए छोड़ देंगे। 15 मिनट जब हो जाएंगे तब हम इसे चेक करेंगे। तो देखिए 15 मिनट हो चुके हैं और आपको दिखाती हूँ मैं कि karele ने काफ़ी सा पानी छोड़ दिया है। देखिए नीचे पानी दिख रहा है तो काफ़ी सारा इसने पानी छोड़ दिया है और इस तरीके से हाथों से हम इसे दबाएंगे तो देखिए अच्छा खासा इसमें से पानी निकल रहा है। तो इसी तरीके से हमें इसे निचोड़ लेना है, दबा दबा करके इसका सारा पानी निकाल देना है। तो एक बाउल में मैं इसे रखती जाऊंगी और इसका पानी निचोड़ती जाऊंगी। तो इस तरीके से हम इसका पानी निचोड़ते जाएंगे और इसे एक बाउल में रख लेंगे। तो इसी तरीके से सारे करेलों को हमें निचोड़ लेना है। तो देखिए यहाँ पर इसमें से काफ़ी सारा पानी निकल गया है, तो ये सारा पानी हमें फेंक देना है और ये karele हमने ले लिए हैं और अब हम चलते हैं इन्हें फ्राई करने के प्रोसेस में। तो यहाँ पर मैंने कढ़ाई में ऑयल रख दिया था, ऑयल हमारा अच्छा गर्म हो गया है और इसमें हम अपने करेलों को अच्छी तरह से फ्राई करेंगे। थोड़ा सा तेल ज़्यादा लीजिएगा, बाद में हम थोड़ा सा तेल इसमें से कम कर देंगे। तो इसे अच्छी तरीके से हमें फ्राई कर लेना है। बहुत ही शानदार ये karele ki sabji बन करके व्यूवर्स तैयार होती है और शुगर पेशेंट्स के लिए ये बहुत ही फायदेमंद होती है। तो आप ये सब्जी ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बिल्कुल भी कड़वी नहीं बनेगी, ये बहुत अच्छी बनेगी, कोई भी इसे आसानी से खा सकता है, ये बहुत अच्छी बनती है। तो आप मेरे बताए तरीके से ज़रूर एक बार इस तरीके से karele ki sabji बनाइएगा। तो इसे हमें अच्छी तरीके से फ्राई कर लेना है और फ्राई करने के बाद हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो बहुत अच्छी तरीके से मैंने करेलों को फ्राई कर लिया है और इसे हम इस तरीके से प्लेट में निकाल लेंगे, सेपरेट कर लेंगे किसी प्लेट में। और यहाँ पर मैंने दूसरी कढ़ाई लिया है और इसमें वही ऑयल यूज़ किया है, थोड़ा सा कम करके मैंने ऑयल यूज़ किया है। और अब हम इसमें कुछ खड़े मसाले डालेंगे, जिसमें मैंने लिया है हाफ टी स्पून जीरा लिया है, क्वार्टर टी स्पून सौंफ ली है और सॉरी, मैंने क्वार्टर टी स्पून मेथी दाना लिया था, एक टीस्पून सौंफ लिया था और थोड़ी सी मैंने kalonji ली थी और पाँच छः लहसुन की कलियों को मैंने इस तरीके से बारीक काट लिया था, वो मैंने इसमें ऐड कर दिया है और इसे हम फ्राई करेंगे। और यहाँ पर मैंने लगभग 300 ग्राम प्याज ली थी, जिसे इस तरीके से मैंने काट लिया था, स्लाइस कर लिया था। ये हम इसमें ऐड कर देंगे और इसे हमें फ्राई करना है। तो इसका कलर हमें चेंज नहीं करना है, हमें इसे ब्राउन नहीं करना है, बस ये हल्का सा ये सॉफ्ट हो जाए इतना हमें इसे फ्राई कर लेना है। तो इसे फ्राई कर लेते हैं हम अच्छी तरह से सॉफ्ट होने तक। तो इस तरह से मैं इसे फ्राई कर लूँगी। तो अच्छी तरह से हम इसे फ्राई करेंगे जब तक कि ये सॉफ्ट नहीं हो जाती। तो देखिए प्याज हमारी थोड़ी सॉफ्ट हो गई है और अब हम इसमें कुछ पाउडर मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक टेबल स्पून पिसा हुआ धनिया लिया है, हाफ टी स्पून हल्दी ली है और हाफ टी स्पून मैंने इसमें पिसी हुई मिर्च डाली है। तो मिर्च हमें इसमें ज़्यादा नहीं ऐड करनी है, थोड़ी ही ऐड करेंगे क्योंकि karela का थोड़ा सा अपना भी कड़वापन होता है। तो यहाँ पर मैंने इसे अच्छी तरह से आ, मिक्स कर लिया है मसालों को प्याज के साथ और इसे हम भूनेंगे थोड़ा और। तो इस तरह से मैं इसे भून रही हूँ। बहुत ही ज़बरदस्त सब्ज़ी बनती है। आप इसे पूरी से पराठों से सर्व कर सकते हैं, दाल चावल के साथ भी ये अच्छी लगती है। तो देखिए मैंने इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है और अब हम इसमें कुछ चीज़ें ऐड करेंगे। तो उससे पहले हम इसमें डाल देते हैं karela. तो यहाँ पर जो हमने फ्राई करके karela लिया था वो karela मैंने इसमें डाल दिया है और karela डाल करके हम इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। तो मिक्स कर लेते हैं इसे बहुत अच्छी तरीके से और बहुत ही शानदार ये सब्ज़ी बनती है। तो इसे अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे और इसमें कुछ चीज़ों को ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैं इसमें डाल देती हूँ थोड़ा सा गरम मसाला, बिल्कुल क्वार्टर टी स्पून के लगभग मैं इसमें गरम मसाला ऐड करूँगी। बिल्कुल थोड़ा सा गरम मसाला मैंने इसमें डाल दिया है और गरम मसाला डाल करके हम इसे मिक्स करेंगे। और थोड़ा सा इसमें अमचूर पाउडर भी मैं ऐड करूँगी। तो यहाँ पर मैंने अमचूर पाउडर ले लिया है एक टीस्पून के लगभग, वो मैंने इसमें डाल दिया है। अगर आपके पास कच्चे आम की कैरी हो तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं, उससे भी इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। मेरे पास इस वक्त नहीं है तो मैं इसमें अमचूर पाउडर ऐड कर रही हूँ। आपके पास अगर आम की कैरी हो तो ज़रूर ऐड कीजिएगा। और यहाँ पर मैंने थोड़ा सा इसमें हाफ टी स्पून से भी कम नमक ऐड कर दिया है, क्योंकि नमक हमने karela में पहले भी डाला था, तो नमक थोड़ा सा एहतियात से डालिएगा कि तेज़ ना हो। तो इन सारी चीज़ों को हमें बहुत अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। और इसे अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद हम इस पर लिड लगा देंगे और सात से आठ मिनट के लिए इसे बिल्कुल ही लो फ्लेम पर पका लेंगे। तो देख लेते हैं सात से आठ मिनट हो चुके हैं और हमारी सब्ज़ी अच्छी तरीके से बन रही है, पक रही है और ये सॉफ्ट हो चुकी है। काफ़ी karela और प्याज काफ़ी सॉफ्ट हो चुके हैं। तो इसे थोड़ा सा हम चला लेंगे और चलाने के बाद इसे तीन से चार मिनट के लिए हम लो फ्लेम पर और पकाएँगे। तो इस पर दोबारा से मैं लिड लगा दूँगी और इसे तीन से चार मिनट के लिए हम पका लेंगे। तो मैंने इस पर लिड लगा दिया है और इसे तीन से चार मिनट हम और पका लेते हैं। तो तीन से चार मिनट हो चुके हैं और सब्ज़ी हमारी अच्छी तरीके से भुन चुकी है। ऑयल भी देखिए अलग होने लगा है सब्ज़ी से और इसे हम दो से तीन मिनट और भून लेंगे।
सब्जी की जितनी अच्छी भुनाई होती है, सब्जी उतनी ही टेस्टी बन करके तैयार होती है और इस टाइप की सब्जियों को जितना अच्छा भुना जाए, उनका टेस्ट उतना ही अच्छा आता है। इसे बहुत अच्छी तरह से मैंने भून लिया है और हमारी सब्जी बिल्कुल तैयार हो चुकी है। देखिए, बहुत ही शानदार देखने में लग रही है। आप इसे पूरी से पराठे से सर्व कर सकते हैं। दाल चावल के साथ भी ये बहुत अच्छी लगती है और सेहत के लिए तो ये बहुत ही फ़ायदेमंद होती है। तो हमारी सब्ज़ी तैयार हो चुकी है, फ्लेम को कर देती हूँ मैं ऑफ़ और आपको दिखाती हूँ इसे सर्व करके। तो लीजिए, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, हमारे karele ki sabji बन करके तैयार हो गई है। बहुत ही शानदार बनी है। आप भी अपने घर में इसे इसी मेथड से बनाइए और अपनी फैमिली को खिलाइए। सभी को ये बहुत पसंद आएगी। वीडियो अच्छी लगी हो, रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर करना ना भूलिए। आपके सपोर्ट की मुझे बहुत ज़रूरत है, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा। तो चलती हूँ, दुआओं में याद रखिएगा। मिलते हैं फिर एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।